तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं गूगल क्रोम की 10 सेटिंग के बारे में। अगर आप गूगल क्रोम यूज करते हो तो आपको जो है गूगल क्रोम में जो है 10 सेटिंग करना चाहिए। इससे आपको जो है फ़ायदा होगा और ये सेटिंग जो है आपको हमेशा काम देगा, ठीक है। अब पहली बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर कोई गूगल क्रोम के ज़रिए ऑनलाइन काम कर रहे हैं तो उनको जो है ये सेटिंग तो ज़रूर ही करना है, ठीक है। तो उस सेटिंग को करने से क्या फ़ायदा होता है तो वो चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और दूसरा 10 सेटिंग जो है गूगल क्रोम का कैसे करना है वो भी तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को जो है एंड तक देखते रहना। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को कर देना लाइक, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो इस चैनल को कर देना सब्सक्राइब। तो चलिए अब आपसे ज़्यादा टाइम लेंगे नहीं, अब करते हैं शुरू। तो सबसे पहले जो है आपको करना क्या है कि गूगल क्रोम को ओपन करना है। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये जो है गूगल क्रोम ओपन हो चुका है और ये जो है गूगल का होम पेज है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है, 3 लाइन पे। और 3 लाइन पे क्लिक करने के बाद जो है आपको करना क्या है, इसमें नीचे की ओर यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन आपको मिलेगा, ठीक है। तो आपको करना क्या है कि इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक होने के बाद जो है सबसे पहला इसमें जो सेटिंग है बेसिक सेटिंग मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको करना क्या है कि सर्च इंजन पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे जो है आपको मिल जाता है याहू, बिंग, डक डक और एकोसिया, ठीक है। कई बार ऐसा होता है कि याहू का भी ज़रूरत पड़ जाता है, बिंग का भी ज़रूरत पड़ जाता है, डक डक का भी ज़रूरत पड़ जाता है। जैसे कि गूगल काम करता है उसी प्रकार से जो है यहाँ पे याहू भी काम करता है और बिंग भी काम करता है और डक डक भी काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको सेलेक्ट कर लेना है याहू या बिंग, जो भी आपको अच्छा लगे, ठीक है। या नहीं तो जब ज़रूरत पड़ेगा आपको तब आप सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। बाकी अभी जो है इसको गूगल पे ही रहने देता हूँ, ठीक है। अब दूसरा सेटिंग आपको इसमें करना क्या है कि नीचे की ओर आना है यहीं पे, और यहाँ पे जो है आपको करना क्या है कि प्राइवेसी पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे जो है आपको करना क्या है कि नीचे में आपको दिख जाएगा यहाँ पे क्लियर ब्राउजिंग डाटा, ठीक है। तो आपको जो है इस पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे जो है आपको करना क्या है कि सभी ब्राउजिंग को जो है यहाँ पे क्लियर करना है। इससे होगा क्या कि गूगल क्रोम में आप जितने भी चीज़ सर्च करते हो उसे जो है आप यहाँ पे क्लियर कर पाओगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे जो है मैं कर देता हूँ। और यहाँ पे जो आपको दिख रहा है तीनों पे टिक लगा हुआ, तो आपको जो है इस तीनों पे टिक लगा देना है, ठीक है। और यहाँ पे कर देना है क्लियर डाटा पे क्लिक। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये सब जो है दिख रहा है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से आपको करना क्या होगा कि क्लियर पे आपको क्लिक कर देना होगा।
और ये जो है क्लियर हो रहा है ब्राउजिंग डाटा। अब तीसरा, यहाँ पे आपको करना क्या है कि नीचे की ओर आना है, ठीक है। और यहाँ पे जो है आपको मिलेगा एक नोटिफिकेशन का ऑप्शन, ठीक है। तो आपको करना क्या है कि इस नोटिफिकेशन पे आपको क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आपको करना क्या है कि नीचे की ओर आना है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि लिखा हुआ है साइट, ठीक है। तो मैं आपको बताऊंगा कि कई बार ऐसे होते हैं कि नोटिफिकेशन जो आते हैं गंदे गंदे नोटिफिकेशन सब, ठीक है, तो उसको जो है यहाँ से आप बंद कर सकते हो, ठीक है। किसी भी साइट का जो है अगर नोटिफिकेशन आता है तो उस नोटिफिकेशन को आप यहाँ से बंद कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे कर देता हूँ बंद। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले आपको मैं बताना चाहूँगा कि देखो यहाँ पे जो है apk4all.com है लिखा हुआ, ठीक है। तो मैं इसको बंद कर दिया हूँ क्योंकि मुझे जो है इससे कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। और उसके बाद जो है यहाँ पे इसको भी बंद कर देता हूँ क्योंकि मुझे जो है इससे भी कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो ये ऑफ हो गया। अब उसके बाद जो है यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखो यहाँ पे जो है google.com है, तो मैं इसको जो है ऑन करके रखा हूँ, क्योंकि गूगल का जो भी नोटिफिकेशन आएगा वो मेरे काम का होगा, तो यहाँ पे जो है ऑन कर रखा हूँ। बाकी जो है यहाँ पे इंस्टाग्राम का जो है नोटिफिकेशन ऑन है, ठीक है, तो वो भी मेरे काम का है, तो यहाँ पे जो है ऑन रखा हूँ। बाकी उसके बाद जो है यहाँ पे यूट्यूब का भी नोटिफिकेशन ऑन है, ठीक है, तो यहाँ पे जो है मैं इसको ऑन कर रखा हूँ। बाकी जो है आप यहाँ पे क्या कर सकते हो कि ऑन ऑफ कर सकते हो, ठीक है। तो बता दिया हूँ कि कई बार ऐसे होता है कि नोटिफिकेशन गंदे गंदे आते हैं, तो उसको जो है यहाँ से आप बंद कर सकते हो, ठीक है। अब चौथा सेटिंग आपको करना क्या है कि नीचे की ओर आना है और यहाँ पे जो है आपको एक थीम का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे लाइट है, यहाँ पे डार्क है, ठीक। तो आप यहाँ पे जो है डार्क पे क्लिक करोगे तो ये जो है डार्क मोड में हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आप डार्क मोड में और लाइट मोड में कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो है इस प्रकार से जो है डार्क मोड और लाइट मोड हो सकता है। जैसे कि चलिए मैं आपको एक बार जो है डार्क मोड पे क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद जो है बैक चला जाता हूँ, ठीक है। बैक जाने के बाद आप देख सकते हो कि ये जो है डार्क मोड में हो चुका है, ठीक है। तो डार्क मोड में इसी तरीके से आपको करना है। बाकी आपको जो है फिर से जो है करना क्या है कि यहीं पे जो है जाना है और यहाँ पे जो है आपको थीम का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे जो है आप डार्क मोड और लाइट मोड आप कर सकते हो। बाकी यहाँ पे जो है करूँगा क्या कि लाइट मोड पे ही रखूँगा, ठीक है। बाकी अब मैं आपको बताता हूँ पाँचवा सेटिंग, ठीक है। पाँचवा सेटिंग में आपको करना क्या है कि नीचे की ओर आना है, ठीक है, और आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा होम पेज का, ठीक है। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है नीचे वाले पे क्लिक है, ठीक है। तो आप जो फ़ोन यूज करते हो तो जब गूगल क्रोम को ओपन करते हो तो उस फ़ोन का जो है ब्राउज़र ओपन हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है मेरा फ़ोन जो है आईटेल है, तो यहाँ पे जो है आईटेल का ब्राउज़र ओपन हो जाता है, ठीक है।
तो यहाँ पे जो है हम करेंगे क्या, एक ऑप्शन यहाँ पे है ये क्रोम होम पेज, ठीक है। तो क्रोम होम पेज पे हमने सेलेक्ट कर दिया तो इससे होगा क्या कि जब भी जो है हम ChromeBrowser को ओपन करेंगे तो डायरेक्ट जो है ChromeBrowser का जो है होम पेज ओपन होगा, ठीक है। बाकी नीचे पे क्लिक करने से ये होगा कि जो फ़ोन आप यूज करते हो उसका ब्राउज़र ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है कि क्रोम होम पे आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान रहे कि यहाँ पे जो ऑन है ये वाला, इसको ऑन रखना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। बाकी मैं अब इसमें आपको बताता हूँ छठा सेटिंग, ठीक है। तो इसमें जो है आपको करना क्या है कि नीचे की ओर आना है और यहाँ पे जो है आपको करना क्या है कि एक्सेसिबिलिटी पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है, इस पे। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो है आप जो भी ChromeBrowser में सर्च करते हो तो आप उस लेटर को जो है, उस अक्षर को जो है यहाँ से बढ़ा घटा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको दिखेगा, ठीक है, जो भी आप ब्राउजिंग करोगे गूगल क्रोम में तो वो जो है अक्षर कितना जो है आपको करना है कितना पे, ठीक है, वो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हो। बाकी यहाँ पे करूँगा क्या कि 100% पे ही रखूँगा, ठीक है। तो चलिए मैं इसको कर देता हूँ बैक। अब मैं आपको बताता हूँ इसमें सातवां सेटिंग के बारे में, ठीक है। तो सातवां सेटिंग में आपको करना क्या है कि नीचे की ओर आना है और उसके बाद जो है यहाँ पे लैंग्वेज का आपको ऑप्शन मिलेगा, ठीक। तो आपको करना क्या है कि इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक होने के बाद जो है यहाँ से आप जो गूगल क्रोम को जो यूज करते हो तो किस भाषा में यूज करना चाहते हो वो चीज़ यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करना क्या होगा कि यहाँ पे ऐड लैंग्वेज पे क्लिक कर देना होगा और यहाँ से जो है आप अपना भाषा सेलेक्ट कर सकते हो, हिंदी, उर्दू, मराठी, ठीक है, कहीं का भी जो भी भाषा हो, हिंदी भी सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे हिंदी का भी ऑप्शन आता है, चाइनीज ताइनीज सबका ऑप्शन आता है, ठीक है। बाकी जो है यहाँ पे आप जो है आके हिंदी को सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक। तो जैसे कि यहाँ पे आपको जो दिख रहा है हिंदी, तो आप जब इस पर क्लिक करोगे तो कोई भी चीज़ जो है गूगल क्रोम के अंदर में सर्च करोगे तो वो चीज़ जो है आपको हिंदी में रिजल्ट दिखाएगा, ठीक है। तो चलिए आपको करना क्या है कि हिंदी पे क्लिक करके आपको अपना सेट कर लेना है, ठीक है। तो चलिए मैं इसको कर देता हूँ बैक। अब मैं आपको बताता हूँ इसमें आठवां सेटिंग के बारे में, ठीक है। तो आपको करना क्या है कि नीचे की ओर जाना है और नीचे की ओर जाने के बाद यहाँ पे आपको दिखेगा एक डाउनलोड का ऑप्शन, ठीक है। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है और इस पर क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है डाउनलोड लोकेशन पे। डाउनलोड लोकेशन पे क्लिक करने के बाद जो है मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पे जो है आपको दो ऑप्शन मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो दो ऑप्शन मिलता है, तो पहला जो है अगर ये ऊपर वाला में क्लिक है तो ये जो है इंटरनल मेमोरी में जाएगा, आपके फ़ोन के मेमोरी में जाएगा। अगर आप कुछ भी डाउनलोड करोगे गूगल क्रोम से, ठीक है, तो आपके जो है फ़ोन मेमोरी में जाएगा। बाकी अगर आप नीचे वाले पे क्लिक करते हो तो आप जो है अलग से जो फ़ोन में मेमोरी लगा रखे हो उसमें जो है डाउनलोड होके जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है होता क्या है कि कई बार ऊपर में जो है क्लिक होता है तो लोग जो है डाउनलोड करते हैं तो बहुत ही सारा जो है डाउनलोड हो जाता है, तो ऐसे में जो है फ़ोन हैंग करने लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको करना क्या चाहिए कि नीचे जो है SD card पे क्लिक कर देना है। इससे होगा क्या कि जो भी आप डाउनलोड करोगे तो आपके जो है SD card में जाएगा, ठीक है। तो आपके जो है फ़ोन के मेमोरी में जाएगा ही नहीं, ठीक है। तो ऐसे में जो है आपका फ़ोन ही नहीं हैंग करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है इस सेटिंग को आपको करना है क्या है कि SD card पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे जो है आपको डन पे क्लिक कर देना है। बाकी अब इसमें करना क्या है कि यहाँ पे जो है कुछ भी आपको सर्च करना है, ठीक है, यूट्यूब, ठीक है। तो यूट्यूब पे हम क्लिक कर देते हैं तो ये जो है यूट्यूब ओपन हो चुका है, ठीक है। यूट्यूब ओपन होने के बाद जो है यहाँ पे हम 3 लाइन पे क्लिक करेंगे। 3 लाइन पे क्लिक करने के बाद जो है हम नीचे की ओर आएंगे और यहाँ पे जो है आपको एक डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो आपको इस पे क्लिक कर देना है। डेस्कटॉप साइट पे क्लिक करने के बाद मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जो है किसी भी साइट को जो है आप डेस्कटॉप साइट में ओपन कर सकते हो, ठीक है, और उसको जो है डेस्कटॉप साइट में चला सकते हो। बाकी यहाँ पे उसके लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदा है जो अगर ऑनलाइन यहाँ पे काम करते हैं उसके लिए फ़ायदा है, जो यूट्यूब चलाते हैं, जो ब्लॉगर चलाते हैं, ठीक है। बाकी ब्लॉगर तो वैसे ही जो है डेस्कटॉप साइट में ओपन होता है, लेकिन यहाँ पे जो है आपको करना क्या है कि इसी तरीके से जो है डेस्कटॉप साइट ओपन करना है। बाकी फिर से जो है आपको 3 लाइन पे क्लिक कर देना है और 3 लाइन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो टिक हुआ है डेस्कटॉप साइट पे, आपको इसी पे फिर एक बार क्लिक कर देना है, ठीक है। तो होगा क्या कि ये जो है डेस्कटॉप साइट हट जाएगा, ठीक है। बाकी मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें जो है यहाँ पे आप देख सकते हो कि लिखा हुआ है 66, ठीक है। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे आप जो देख रहे हो कि इतने सारा जो है सर्च हो चुका है, तो इसको जो है हमें हटाना है, ठीक है। तो जैसे मैंने क्लिक किया उसी प्रकार से जो है आपको करना क्या है कि फिर से जो है इस 3 लाइन पे क्लिक कर देना है और 3 लाइन पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आप जो देख रहे हो क्लोज ऑल टैब, इस पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो ये सारा जो है हट जाएगा। हटने के बाद जो है मैं आपको बताना चाहूँगा कि फिर से जो है आपको 3 लाइन पे क्लिक करना है और 3 लाइन पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आपको जो है न्यू टैब पे क्लिक कर देना है, ठीक है। न्यू टैब पे क्लिक करने के बाद ये जो है फिर से जो है गूगल का होम पेज आ जाएगा। तो आपको जो है इसमें 1-2 सेटिंग ज़्यादा ही मैंने बता दिया है, ठीक है। तो चलिए इससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है ना आपको कोई फ़र्क पड़ता है, ठीक है। जो जहाँ तक मेरा जानकारी देना था मैंने आपको दे दिया। बाकी आपका क्या फ़र्ज़ बनता है कि इस वीडियो को लाइक करने का, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सब्सक्राइब करने से ये फ़ायदा होगा क्योंकि मैं इस चैनल पे इसी प्रकार का वीडियो अपलोड करता रहता हूँ, तो आगे मैं इस चैनल पे जो भी वीडियो डालूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में।